नमस्ते। मैं पोषक तत्वों की एक श्रृंखला शुरू करने जा रहा हूँ, जिसमें मैं विभिन्न पोषक तत्वों के बारे में जितना हो सके आपको जानकारी देने की कोशिश करूँगा। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको केवल विटामिन के बारे में बताऊँगा। मैंने इस वीडियो में प्रयत्न किया है कि आपको जितना हो सके विटामिन के बारे में बताऊँ। इस वीडियो को सिर्फ किसी एक विटामिन के बारे में जानकारी देने के लिए नहीं बनाया गया है, बल्कि ये वीडियो विटामिन क्या है, इसकी ज़रूरत है और विटामिन सबसे जुड़ी हुई अन्य कुछ विषयों के बारे में बताने के उद्देश्य से बनाया गया है। विटामिन और खनिज पदार्थ एक ऐसा विषय है जिसके बारे में हर किसी को जानना बेहद ज़रूरी है। ये हमारे शरीर के लिए आवश्यक पोषक तत्व है जो हमें स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। ऐसे तो पोषक तत्वों को दो मुख्य श्रेणी में विभाजित किया जा सकता है, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। इसमें से कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और फैट्स मैक्रोन्यूट्रिएंट्स है, जबकि विटामिन और खनिज पदार्थ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। चलिए विटामिन के बारे में जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं विटामिन क्या है। विटामिन आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्व है जो शरीर की प्रक्रिया को नियंत्रित करता है। ये हमारे शरीर को स्वस्थ रखने और ठीक से काम करने के लिए आवश्यक है। शरीर को अच्छी तरह से काम करने के लिए प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट्स की तुलना में विटामिन की बहुत कम मात्रा में आवश्यकता होती है, लेकिन फिर भी विटामिन बहुत कम या बहुत अधिक मात्रा में सेवन करने से शरीर का अनिष्ट हो सकता है, इसलिए उचित मात्रा में इसका सेवन बहुत ही ज़रूरी है। कितने प्रकार के विटामिन है? विटामिन विभिन्न प्रकार के होते हैं और प्रत्येक का अपना अलग-अलग कार्य होता है। कुल तेरह विटामिन है। इन तेरह में से आठ विटामिन विटामिन बी ग्रुप से आते हैं, जैसे vitamin B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine और बी ट्वेल्व। इन तेरह विटामिन को दो श्रेणी में भाग किया जाता है। पहला है Water Soluble और दूसरा है Fat Soluble. इनमें से विटामिन बी और vitamin C water soluble vitamin है और vitamin A, vitamin D, vitamin E और vitamin K Fat Soluble vitamin है। ये विटामिन हमारे द्वारा खाए जाने वाले खाद्य पदार्थों में पाए जाते हैं, लेकिन मानव शरीर विटामिन डी को अपने आप बना सकता है। यह विटामिन सूर्य की किरणों से मिलता है। जब त्वचा सूरज की रोशनी से सीधे संपर्क में आती है तो सूरज की किरणें हमारे शरीर के कोलेस्ट्रॉल नामक पदार्थों को विटामिन डी में बदल देती है। ये विटामिन डी हमारे लीवर और किडनी में सक्रिय हो जाता है। अब बात आती है Water Soluble Vitamin और Fat Soluble Vitamin क्या है। Water Soluble Vitamin आसानी से पानी में घुल जाते हैं। इस तरह के विटामिन शरीर में जमा नहीं होते हैं अगर आप Water Soluble Vitamin का ज़्यादा सेवन करते हैं तो यह पेशाब के माध्यम से शरीर से बाहर निकल जाते हैं, लेकिन फिर भी इसका अत्यधिक मात्रा में सेवन हानिकारक हो सकता है। दूसरी तरफ Fat Soluble Vitamin केवल लिपिड यानी फैट में घुलनशील होते हैं। मुख्य रूप से ये विटामिन फैट टिश्यू और लीवर में जमा होते हैं, इसलिए इन पोषक तत्वों का अधिक मात्रा में सेवन करने से शरीर का अनिष्ट साधन हो सकता है। विटामिन युक्त खाद्य पदार्थ। हम में से ज़्यादातर लोगों को मालूम ही है कि विटामिन फल, सब्जियां और अनाजों में अधिक मात्रा में पाया जाता है। अलग-अलग खाद्य पदार्थों में विटामिन की मात्रा भी अलग-अलग होता है। किसी में विटामिन सी की मात्रा ज़्यादा होता है तो किसी में कम, और किसी में विटामिन सी होता ही नहीं। इसलिए हमें ऐसे खाद्य पदार्थों का चयन करने की कोशिश करनी चाहिए जिसमें अधिक से अधिक और सभी प्रकार के विटामिन मौजूद हो। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम कम विटामिन वाले खाद्य पदार्थों का चयन ना करें। प्रकृति से मिलने वाले सभी खाने युक्त खाद्य पदार्थों का ऋतु और समय के अनुसार ग्रहण करना शरीर के लिए उचित होता है। ये बात भी आप जानते ही होंगे कि एक ही फल में सभी विटामिन नहीं पाए जाते हैं। विटामिन विभिन्न खाद्य पदार्थों में अलग-अलग मात्रा में पाए जाते हैं। हालांकि कुछ फल और सब्जियां कई विटामिनों के अच्छे स्रोत होते हैं, जैसे पपीता, अमरूद, कीवी, ब्रोकली, आंवला, संतरा, आम, अंजीर, हरे पत्तेदार सब्जियां, इन सब में विटामिन की मात्रा अधिक होता है। विटामिन से लाभ। विटामिन हमारे शरीर को कई तरह से लाभ पहुंचाते हैं। हर एक विटामिन का प्रभाव हमारे शरीर पर अलग-अलग तरह से पड़ता है। उसका फायदा भी शरीर को उसी तरीके से मिलता है। अगर विटामिन के मूल फायदे के बारे में बोला जाए तो कह सकते हैं कि विटामिन ए आंखों के स्वास्थ्य, त्वचा और प्रतिरक्षा के लिए अच्छा है। विटामिन बी ऊर्जा उत्पादन, लीवर, नर्वस सिस्टम और रक्त कोशिकाओं के निर्माण के लिए आवश्यक है। विटामिन सी प्रतिरक्षा, कोलेजन उत्पादन और आयरन के अवशोषण के लिए महत्वपूर्ण है। विटामिन डी हड्डियों का स्वास्थ्य, कैल्शियम का अवशोषण और प्रतिरक्षा के लिए आवश्यक है। विटामिन ई कोशिकाओं को क्षति से बचाता है और प्रतिरक्षा को बढ़ावा देता है। विटामिन के खून का थक्का जमने और हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। असंतुलित विटामिन के नुकसान। जिस प्रकार उचित मात्रा में विटामिन लेने से हमारा शरीर स्वस्थ रहता है, उसी प्रकार विटामिन का मात्रा कम या ज़्यादा होने से शरीर का अनिष्ट हो सकता है। कितना और किस प्रकार का अनिष्ट साधन होगा यह निर्भर करेगा कितना और कौन सा विटामिन कम या ज़्यादा हो रहा है। विटामिन का मात्रा ज़्यादा होने से हमारे लीवर और किडनी में खराब असर डाल सकता है। उसी प्रकार किसी विटामिन का मात्रा कम होने से उस विटामिन से जुड़ी हुई समस्याएं दिखाई देने लगता है। जैसे विटामिन ए की मात्रा कम या ज़्यादा होने से आंखों और स्किन से जुड़ी हुई समस्याएं होने लगता है। इसलिए विटामिन का उचित मात्रा जानना आवश्यक है। विटामिन की उचित मात्रा।
विटामिन की उचित मात्रा कितनी है इस मामले में एक सटीक संख्या देना मुश्किल है, क्योंकि विटामिन की उचित मात्रा व्यक्ति से व्यक्ति अलग अलग होता है और शरीर को कितने विटामिन की आवश्यकता होती है ये कई कारकों पर निर्भर करता है। जैसे उम्र के मामले में विटामिन की आवश्यकता अलग अलग होती है। बच्चों, किशोरों, युवा, गर्भवती महिलाओं और बुज़ुर्गों को अलग अलग मात्रा में विटामिन की आवश्यकता होती है। पुरुषों और महिलाओं को अलग अलग मात्रा में विटामिन की आवश्यकता होती है। कुछ बीमारियाँ विटामिन की आवश्यकता को बढ़ा सकती है। सक्रिय लोगों को निष्क्रिय लोगों की तुलना में अधिक विटामिन की आवश्यकता होती है। कुछ दवाइयाँ विटामिन के अवशोषण को प्रभावित कर सकती है। इसलिए उचित मात्रा में विटामिन प्राप्त का सबसे अच्छा तरीका है एक संतुलित आहार लेना। विभिन्न प्रकार के फल, सब्ज़ियाँ, अनाज, दालें, दूध और दूध उत्पादों का सेवन करके हम सभी आवश्यक विटामिन प्राप्त कर सकते हैं। अंडे और मछली भी विटामिन का बहुत ही अच्छा स्रोत है। निष्कर्ष। आज मैंने आपको विटामिन के बारे में बताने का प्रयत्न किया। विटामिन हमारे शरीर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और हमें इन्हें अपने आहार से प्राप्त करना चाहिए। एक संतुलित आहार लेना विटामिन की कमी रोकने का सबसे अच्छा तरीका है। हमें जितना हो सके विटामिन प्राकृतिक रूप से लेने का प्रयत्न करना चाहिए, यानी हमें विभिन्न प्रकार के फल, हरे पत्तेदार सब्जियां, अनाज आदि का सेवन करना चाहिए। प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले विटामिन हमारे शरीर को अधिक फायदा पहुंचाता है। अंत में मैं कहना चाहूँगा कि यह जानकारी केवल आपको विटामिन के बारे में सामान्य जानकारी देने के लिए बनाया गया है, इसलिए इसे किसी भी प्रकार की चिकित्सा सलाह के रूप में ना लें। किसी भी स्वास्थ्य समस्या के लिए आप हमेशा अपने डाइटिशियन और डॉक्टर से परामर्श करें। आशा करता हूँ मैं आपको समझाने में सक्षम हुआ हूँ। यदि वीडियो देखकर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।